देश में नएक्रिशी कानून के खिलाब 20 दिन से लगाता है प्रदशन चल रहा है वहीं बिहार के समस्तिपुर में गोपी का उचित दाम नहीं मिलने से एक किसान इतना तूट गया कि उसने लहराती फसल पर ट्रेक्टर चला दिया दरसल ये मामला भिहार के समस्तिपुर जिले का है जहां किसान ओम प्रकाश यादब का कहना है कि गोपी की खेती में 4000 रुपे प्रती कट्टा का खर्चा आता है और यहां मंडी में एक रुपे कलोबी नहीं बिक्रा है ओम प्रकाश कहते हैं कि पहले तो गोपी को मजदूर से कटवाना पड़ता है फिर बोरा देकर पैक करवाना होता है और ठेले से मंडी पहुचाना पड़ता है लेकिन वहां आर्थियों एक रुपे प्रती कलोबी गोपी की फसल खरीदने को तयान नहीं है मजबूरन उसे अपनी फसल पर ट्रक्टा चरवाना पड़ रहा है किसार ने बताया कि ये दूसरी बार उसकी फसल बरबाद हुई है इससे पहले भी उसकी फसल को कोई खरीदने वाला नहीं था नियूस टेक्स झाल